स्टूडेंट गुड मॉर्निंग। तो स्टूडेंट्स हम लोग देखे थे पिछले क्लास में स्ट्रेट लाइन पे बात हो रहा था। स्टूडेंट्स स्ट्रेट लाइन क्या होता है, उसका जो भी फॉर्मूला था वो सब पे हम लोग का पिछले क्लास पे ही डिस्कस हो गया था। यदि आप लोग स्ट्रेट लाइन का लेक्चर नंबर वन नहीं देखें तो लेक्चर वन देख लीजिएगा स्टूडेंट, तब आज का लेक्चर बहुत अच्छा से समझ में आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स हम लोग स्ट्रेट लाइन में सबसे मेन बात जो था हम लोग का, उसमें दो पॉइंट के बीच में डिस्टेंस कैसे फाइंड करते हैं उस पर ज़्यादा हम लोग का फोकस था। तो दो पॉइंट का जब आपको एक लाइन दे दे स्टूडेंट्स, और इस लाइन का दो पॉइंट होगा, एक ए एक बी, तो ए बी के बीच का जो आपको बोलेगा कि डिस्टेंस फाइंड करके दिखाइए, तो ए बी का डिस्टेंस क्या हो जाएगा स्टूडेंट, तो ए बी बराबर root under x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ये चीज़ आपको याद रहना चाहिए क्योंकि आज इसी का ज़्यादा यूज करेंगे, ठीक है। डिस्टेंस ऑफ ए बी, मान लीजिए स्टूडेंट्स यहाँ पे ये एक लाइन है, इसका पॉइंट जो है ए और यहाँ पे ये जो पॉइंट है बी, ठीक है। इस ए का कोऑर्डिनेट हम लोग ले लेते हैं एक्स वन और वाई वन, और इसका कोऑर्डिनेट ले लेते हैं स्टूडेंट्स एक्स टू और वाई टू। तब हमको डिस्टेंस ऑफ ए बी चाहिए, ठीक है, डिस्टेंस ऑफ ए बी। तो distance of A B equal to आपका फॉर्मूला था root under x two minus x one का square, x two minus x one का होल स्क्वायर, फिर plus y two minus y one का whole square, y two minus y one का होल स्क्वायर। तो ये हम लोग का था फॉर्मूला स्टूडेंट्स। आप यदि लेक्चर वन को नहीं देखें तो आप लेक्चर वन को देखिए, वहाँ पे और भी कुछ फॉर्मूला पे हम लोग का डिस्कस हुआ था, ताकि आपको ये चीज़ और भी अच्छा से समझ में आ जाए। तो स्टूडेंट्स आगे इसी में हम लोग एक्सरसाइज निकालते हैं, जैसे कि आप लोग भी Rs Aggarwal का बुक निकाल लीजिए, ठीक है। और यदि आप NCERT का बुक सॉल्व कर रहे हैं तो आपको एक्सरसाइज ऊपर दिख रहा होगा, वो एक्सरसाइज आपको निकाल लेना है। और यदि आप Rs Aggarwal का बुक बना रहे हैं स्टूडेंट तो exercise twenty A. Students R S Agarwal और NCERT सेम बुक है, बस उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन थोड़ा कम है, इसमें थोड़ा ज़्यादा है। तो थोड़ा ज़्यादा है तो इसलिए इसको हम लोग करते हैं ना, मतलब बनाते हैं ताकि आपका क्या हो, रिवीजन ज़्यादा हो, ज़्यादा क्वेश्चन आप बना पाइएगा तो रिवीजन ज़्यादा आएगा, उससे अच्छा क्या होगा, उससे आपका मैथ अच्छा बनेगा, इसलिए Rs Aggarwal का बुक को बोलते हैं बनाने। तो चलिए इसमें स्टूडेंट्स जैसे कि मैं आपको क्वेश्चन नंबर थ्री फोर ये सब बता दिए थे वन टू से लेकर के, आगे हम इसी में आपको क्वेश्चन नंबर एक एट पहले हिंट कर देते हैं। स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है कि using the distance formula so that the points A B and C दे दिया है आपको आर कोलिनियर. क्या ए बी और सी कोलिनियर है? तो सबसे पहले आप कोलिनियर समझिए स्टूडेंट्स होता क्या है। जैसे ये एक पॉइंट है, कोलिनियर को हिंदी में संरेख बोलते हैं, ठीक है। कोलिनियर को हिंदी में क्या बोलते हैं तो संरेख, एक बार यहाँ पे लिख देते हैं कोलिनियर। इसी को आप लोग हिंदी में नहीं पढ़ते थे संरेख, वही चीज़ है स्टूडेंट, ठीक है। टेन में इसका यूज हुआ था। तो एक कोलिनियर मीन्स क्या होता है स्टूडेंट्स, आपको तीन पॉइंट दे दिया है, ए बी और सी, और बोला कि आप प्रूफ करके दिखाइए ये आपका कोलिनियर है। तो स्टूडेंट जब भी कभी ऐसा बोल दे कि आप कोलिनियर हमको प्रूफ करके बताइए, तो आपको कैसे प्रूफ करना जानते हैं? जब दो पॉइंट का डिस्टेंस, जैसे ये ए बी है प्लस बी सी, यानी कि ये A B plus B C equal to A C हो जाए स्टूडेंट, तो आपका कोलिनियर है। क्या बोले एक बार फिर से सुनिए, जब A B plus B C equal to A C के बराबर हो जाए तो आपका क्या होगा, तीनों पॉइंट कोलिनियर होगा। अब समझ में आया, यानी कि वो कोलिनियर होगा, संरेख होगा। तो स्टूडेंट्स यही आपका क्वेश्चन नंबर एट की बोला है आप प्रूफ करके दिखाइए कि ये तीनों पॉइंट कोलिनियर है कि नहीं। तो स्टूडेंट सबसे पहले जो पॉइंट दिया हुआ उस चीज़ को एक बार हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन में गिवन that करके, गिवन that यानी कि स्टूडेंट्स हम लोग को दिया हुआ है, जो पॉइंट दिया उसको एक बार लिख लेते हैं। तो पॉइंट ए हम लोग को दे दिया हुआ थ्री और माइनस टू, इसी में स्टूडेंट्स पॉइंट बी भी हम लोग को दे दिया फाइव और टू, बी क्या दे दिया हुआ है फाइव और टू, एंड सी, और पॉइंट सी भी आपको दे दिया है। तो पॉइंट सी क्या दे के रखा है एट और एट, एक्स के लिए भी एट और वाई के लिए भी एट। तो स्टूडेंट्स बोला कि आप प्रूफ करके दिखाइए कि ये पॉइंट कोलिनियर है या नहीं, किसका यूज करके, तो डिस्टेंस फॉर्मूला का यूज करके। तो चलिए स्टूडेंट सबसे पहले हम लोग ए बी निकाल लेते हैं, ए बी के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो फाइंड कर लेते हैं। तो ए बी बराबर फॉर्मूला बताइए स्टूडेंट्स, ए बी बराबर क्या हो जाएगा, root under x two minus x one, तो एक्स टू कौन है फाइव है, यहाँ पे लिखिए फाइव माइनस थ्री का whole square, x two minus x one का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one का स्क्वायर टू, यहाँ माइनस और ऑलरेडी यहाँ पे एक माइनस है, तो माइनस माइनस मिल करके क्या आ जाएगा प्लस टू का होल स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स फाइव पे माइनस थ्री आप जैसे ही कीजिएगा तो आपके पास यहाँ पे क्या आ जाएगा रूट अंडर टू का square four plus two plus two four का स्क्वायर सिक्सटीन मिल करके आपके पास रूट ट्वेंटी हो गया। और अब इसी रूट ट्वेंटी को स्टूडेंट टू रूट फाइव भी लिख सकते हैं, यानी कि आपको ए बी बराबर मिल गया टू रूट फाइव। इसी तरह स्टूडेंट्स अब हम लोग बी सी भी फाइंड कर लेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे बी सी इक्वल टू, इसके लिए भी फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो x two minus x one यानी कि एट माइनस फाइव का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, एट माइनस टू का होल स्क्वायर। अब आप देखिए स्टूडेंट्स यहाँ से एट माइनस फाइव तो थ्री, और थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन होता है ना, तो यहाँ पे लिख देंगे नाइन, फिर प्लस एट माइनस टू तो क्या हो गया सिक्स, और सिक्स का स्क्वायर तो थर्टी सिक्स हो जाएगा, यहाँ पे लिख दिए थर्टी सिक्स। दोनों को जोड़ दिए स्टूडेंट तो रूट के अंडर फोर्टी फाइव आ जाएगा, और इसी फोर्टी फाइव को हम लोग थ्री रूट फाइव भी लिख सकते हैं, तो ये लिख दिए। अब स्टूडेंट्स अब हम लोग ए सी फाइंड कर लेते हैं, क्योंकि आपको कोलिनियर में क्या बताएं, जब A B plus B C equal to A C हो जाए तो आपका कोलिनियर है। अब हम लोग देखेंगे यहाँ से ए सी फाइंड करके, यहाँ पे लिखेंगे स्टूडेंट्स now या फिर एंड लिख लीजिए ना, and A C, A C equal to क्या हो जाए तो root under x two minus x one, root under x two minus x one यानी कि एट माइनस थ्री का होल स्क्वायर, फिर plus y two minus y one तो एट प्लस टू का होल स्क्वायर। यहाँ पे दिक्कत नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ भी माइनस और फॉर्मूला का भी माइनस, इसलिए दोनों मिल करके प्लस हुआ है। तो अब देखिए स्टूडेंट्स यहाँ से आपके पास ए सी इक्वल टू क्या हो जाता है, एट माइनस थ्री की जगह फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, फिर प्लस एट प्लस टू का होल स्क्वायर हंड्रेड मिल करके एक सौ पच्चीस, और एक सौ पच्चीस को आप क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट, तो फाइव रूट फाइव लिख सकते हैं कि नहीं, फाइव रूट फाइव ये चीज़ लिख दी, ठीक है। अब आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि ये जो ए सी है, यहाँ पे लिखिए चूंकि ए सी इक्वल टू क्या है, ए सी फाइव रूट फाइव है, और तो और ये ए बी और ये बी सी दोनों क्या two root five plus three root five मिल करके ये होगा कि नहीं फाइव रूट फाइव। तो यहाँ पे लिखेंगे चूंकि A C equal to A B plus B C, इसलिए A B and C are collinear, ये क्या तो कोलिनियर है। यही चीज़ तो हमको प्रूफ करना था स्टूडेंट, जो कि प्रूफ हुई हो गया। तो समझ में आया कोलिनियर क्या कहता है, जब आपको एक लाइन में तीन पॉइंट दे दे तो इसका दो पॉइंट जब तीसरा पॉइंट के जोड़ के बराबर हो जाएगा स्टूडेंट, तब वो आपका कोलिनियर कहलाएगा। जैसे ये ए बी फाइंड कर लिए, बी सी फाइंड कर लिए और ए सी भी फाइंड कर लिए। हम लोग देखें स्टूडेंट ये ए सी जो है सो A B plus B C करने पर बन रहा है, तो हम लोग का ये क्या हो गया, ए बी सी कोलिनियर हो गया। तो अब समझ में आ गया। चलिए इसी में एक क्वेश्चन और हिंट करते हैं स्टूडेंट्स। तो चलिए स्टूडेंट्स अब हम लोग इसी में एक क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। देखिए स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन नंबर नाइन क्या दिया हुआ है, सो दैट द पॉइंट्स, आपको तीन पॉइंट दे दिया है, ठीक है, और बोला है are the vertices of an isosceles right angle triangle. क्या ये राइट एंगल ट्राइंगल और एक आइसोसेल्स ट्राइंगल बनाएगा? आप बताइए, प्रूफ करके दिखाइए। तो स्टूडेंट सबसे पहले आपको प्रॉपर्टीज पता होना चाहिए आइसोसेल्स ट्राइंगल का और राइट एंगल ट्राइंगल का, तब भी आप प्रूफ कर पाएंगे कि ये आइसोसेल्स है या राइट एंगल है या नहीं है। आपको प्रॉपर्टीज ही पता नहीं रहेगा स्टूडेंट तो अब तो आप प्रूफ नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बता देते हैं स्टूडेंट्स कि ये आइसोसेल्स ट्राइंगल क्या होता है। स्टूडेंट्स आइसोसेल्स ट्राइंगल एक ऐसा ट्राइंगल है जिसका दो साइड्स आपस में क्या हो, बराबर हो। मान लीजिए स्टूडेंट्स ये आपके पास एक ट्राइंगल यहाँ पे बना हुआ है, ये जैसे कि एक ट्राइंगल हो गया, ठीक है। तो इस ट्राइंगल में दो साइड्स आपस में क्या होता है, इक्वल होता है। जैसे ये साइड्स इसके इक्वल होगा तो ये आपका आइसोसेल्स ट्राइंगल हो गया। और राइट एंगल ट्राइंगल कैसा होता है स्टूडेंट्स, जिसको हम लोग समकोण त्रिभुज बोलते हैं, ये आपका इस तरह होता था राइट एंगल ट्राइंगल होता है ना, ये आपका हो गया राइट एंगल ट्राइंगल जिसका एक कोण 90 डिग्री का, यानी कि जिसका एक एंगल 90 डिग्री का बने स्टूडेंट्स, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे तो राइट एंगल ट्राइंगल बोलेंगे, समझे। तो अब हमको प्रूफ करना है अच्छा, ये तो समझ में आ गया ना कि एक एंगल 90 डिग्री का हो तो राइट एंगल ट्रायंगल है, लेकिन इसमें एक और बात छिपा हुआ है। क्या? ये जो एच होता है ना, कर्ण जिसको बोलते हैं हाइपोटेनियस, तो ये एच का स्क्वायर बराबर परपेंडिकुलर, ये जो है आपका पी जिसको पी बोलते हैं लंब, प्लस बेस जिसको आधार बोलते हैं, यानी कि एच स्क्वायर बराबर P square plus B square होता है। तो ये भी प्रॉपर्टीज होता है और इसी प्रॉपर्टीज का हम लोग यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और आइसोसेल्स को कैसे प्रूव करेंगे स्टूडेंट, तो उसका दो साइड्स आपस में क्या हो, इक्वल हो, तब वो आइसोसेल्स ट्रायंगल होगा। तो इसमें भी हम लोग को वही डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना होगा, ये A B, B C, A C दो बराबर होगा तो पता चल जाएगा आइसोसेल्स होगा। और जब ये ए सी का स्क्वायर बराबर बी सी का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर होगा तो अब ये क्या होगा आपका राइट एंगल ट्रायंगल होगा। तो चलिए स्टूडेंट्स, ये दोनों बात को अब हम लोग प्रूफ करते हैं और इस चीज़ को थोड़ा यहाँ पे इरेज कर लेते हैं और आगे फिर आपको बताते हैं। स्टूडेंट्स, बाकी बात, यदि आप बुक नहीं निकालते तो बहुत बड़ा आप गलती काम कर रहे हैं, आपको भी बुक निकाल के बैठना है, तब आपको वीडियो देखना है और कॉपी भी और पेन भी और सारा चीज़ नोट कीजिए जितना भी चीज़ हम बताएं, तब आपके लिए ये फ़ायदेमंद होगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग इसी में क्वेश्चन समझ लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन को। तो जो क्वेश्चन नंबर नाइन दिया हुआ था स्टूडेंट्स, जो जो वर्टिसेस दिया हुआ है एक बार उसको लिख लेते हैं सॉल्यूशन में गिवन that करके। क्या क्या दिया हुआ है एक बार देखिए, तो पॉइंट ए दे दिया है, पॉइंट बी भी दे दिया है और पॉइंट सी भी दे दिया है। तो पॉइंट ए हम लोग को दिया हुआ है स्टूडेंट्स सेवन और टेन, तो यहाँ पे लिख लेते हैं सेवन और टेन। इसी में स्टूडेंट्स पॉइंट बी भी हम लोग को दे दिया हुआ है। पॉइंट बी क्या दिया है तो माइनस टू और फाइव दिया है, माइनस टू और फाइव। एंड पॉइंट सी भी दिया है, क्या दिया है पॉइंट सी, तो पॉइंट सी हम लोग को दे दिया है इसी में थ्री और माइनस फोर, तो यहाँ पे लिख लेंगे ना थ्री और माइनस फोर, सी पॉइंट दे दिया थ्री और माइनस फोर। अब स्टूडेंट्स हमको यहाँ से फाइंड करना है क्या, तो हमको आइसोसेल्स और राइट एंगल ट्रायंगल प्रूफ करना है। उसके लिए हमको क्या चाहिए, ए सी बी सी और ए बी। तो हम लोग स्टूडेंट्स यहाँ से सबसे पहले बार ए बी फाइंड कर लेते हैं। तो आप जैसे ही ए बी फाइंड कीजिएगा तो इसका फॉर्मूला आता है root under x two minus x one, यानी कि माइनस टू और माइनस सेवन का whole square, x two minus x one का होल स्क्वायर देखिए, फिर plus y two minus y one का होल स्क्वायर, तो फाइव माइनस टेन का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब हम लोग इसको ऐड कर देते हैं स्टूडेंट्स, तो रूट अंडर माइनस नाइन का स्क्वायर मिलकर के एट्टी वन हो जाएगा, फिर यहाँ पे प्लस माइनस फाइव का स्क्वायर तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। अब दोनों को जोड़िए ना तो रूट अंडर वन हंड्रेड सिक्स हो जाएगा, होगा ना, ये चीज़ लिख लिए। आप देखिए स्टूडेंट्स ए बी बराबर रूट अंडर वन हंड्रेड सिक्स आ गया। आप ए बी का स्क्वायर फाइंड कर दीजिए। आप देखिए ना यहाँ पे जैसे ही ए बी का स्क्वायर कीजिएगा तो सिर्फ वन हंड्रेड सिक्स आएगा, क्योंकि रूट वन हंड्रेड सिक्स का स्क्वायर कर दीजिएगा तो वन हंड्रेड सिक्स होगा। अब हम लोग का ये ए बी निकल गया। अब हम लोग निकालते हैं स्टूडेंट्स इसी में बी सी, तो यहाँ पे लिखेंगे बी सी इक्वल टू, B C equal to, तो इसका भी फॉर्मूला लगाइए x two minus x one वाला, root under x two minus x one यानी कि थ्री और माइनस और वहाँ भी माइनस टू मिल करके क्या हो जाएगा प्लस टू का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one होता है तो माइनस फोर और माइनस फाइव हो जाएगा, माइनस फोर और माइनस फाइव का स्क्वायर। तो स्टूडेंट्स अब देखिए यहाँ से आपके पास बी सी इक्वल टू क्या होता है, थ्री प्लस टू कीजिएगा, थ्री प्लस टू फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, फिर प्लस माइनस फोर और माइनस फाइव मिलकर के माइनस नाइन का स्क्वायर क्या हो जाएगा एट्टी वन हो जाएगा ना। तो यहाँ पे दोनों को जोड़ देंगे और ये आपका क्या हो जाएगा रूट अंडर वन हंड्रेड सिक्स होगा। आप बी सी का स्क्वायर कर दीजिए स्टूडेंट तो वन हंड्रेड सिक्स, क्योंकि बी सी का स्क्वायर यानी कि रूट वन हंड्रेड सिक्स का स्क्वायर तो क्या हो जाएगा सिर्फ वन हंड्रेड सिक्स ना होगा। अब आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स ये जो बी सी है और यहाँ पे ये जो आपका ए बी आया दोनों सेम है। यहाँ पे लिखेंगे चूंकि A B equal to B C इसलिए A B C is an isosceles triangle होगा ना, आइसोसेल्स ट्राइंगल प्रूफ हो गया। यही तो हमको प्रूफ करना था कि आप प्रूफ करके दिखाइए ये आइसोसेल्स ट्राइंगल है कि नहीं। तो स्टूडेंट्स आइसोसेल्स ट्राइंगल का अर्थ क्या होता है कि उसका दो साइड्स इक्वल होना चाहिए, तो ए बी जो है सो बी सी के इक्वल है यानी कि आइसोसेल्स ट्राइंगल है। अब हम लोग इसी में बोला है ना राइट एंगल ट्राइंगल भी प्रूफ कीजिए, तो राइट एंगल ट्राइंगल के लिए भी प्रूफ कर लेते हैं। चलिए ए बी निकल गया, बी सी निकल गया, अब ए सी निकालेंगे स्टूडेंट। तो ए सी बराबर क्या हो जाएगा देखिए, तो A C equal to root under ये x two minus x one, x two minus x one तो क्या हो जाएगा थ्री माइनस सेवन का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one का स्क्वायर यानी कि माइनस फोर और माइनस टेन का होल स्क्वायर। अब देखिए स्टूडेंट्स आप जैसे ही इसको माइनस कीजिए तो माइनस फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा सिक्सटीन, फिर प्लस माइनस फोर्टीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स। अब दोनों को जोड़ दीजिए ना तो रूट के अंडर टू हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा। अब स्टूडेंट्स ये तो हम लोग के पास ए सी आ गया, ए सी का अब स्क्वायर कर दीजिएगा, ए सी का स्क्वायर तो सोचिए टू हंड्रेड ट्वेल्व होगा कि नहीं, रूट टू हंड्रेड ट्वेल्व का स्क्वायर तो रूट कैंसिल, सिर्फ टू हंड्रेड ट्वेल्व बचेगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं स्टूडेंट चूंकि ए सी का square equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर मिल रहा है, इसलिए A B C is right angle triangle हो गया ये आपका राइट एंगल ट्राइंगल। और यही चीज़ तो हमको प्रूफ करना था, तो दोनों चीज़ प्रूफ हो गया। तो स्टूडेंट्स आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे और भी दो चार क्वेश्चन पे हिंट करेंगे। स्टूडेंट्स आप क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व समझिए क्या दिया है, so that A B C D आपको चार पॉइंट दे दिया समझे, और बोला कि आप प्रूफ करके बताइए ये स्क्वायर है कि नहीं।
तो स्टूडेंट्स स्क्वायर कैसे हम लोग प्रूफ करेंगे? आप लोग जानते हैं स्क्वायर का जो चारों साइड्स है ना आपस में इक्वल होता है और उसमें जो दो डायगोनल्स बनता है वो भी दोनों सेम होता है। डायगोनल्स जिसको आप लोग हिंदी में विकर्ण बोलते हैं, समझते हैं कि नहीं? एक बार आपको हम फिगर के थ्रू बना के दिखा देते हैं स्टूडेंट्स, ताकि आपको और भी कहीं दिक्कत ना हो, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम लोग इसका क्वेश्चन एक बार लिख लेते हैं। ये जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व दिया हुआ है इसी को बता रहे हैं, बोला है ना चार पॉइंट दे दिया है और बोला कि आप प्रूफ करके दिखाइए ये स्क्वायर है कि नहीं। तो जो जो पॉइंट दिया एक बार उसको लिख लेते हैं सॉल्यूशन करके, गिवन that, या फिर गिवन द पॉइंट भी आप लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, गिवन that. तो क्या क्या दे दिया है, ए पॉइंट दे दिया हुआ है। ए पॉइंट क्या दिया हुआ है, तो ए हम लोग को दे दिया थ्री और टू, बी पॉइंट दे दिया है जीरो और फाइव, सी पॉइंट हम लोग को इसी में दे दिया है, सी पॉइंट हम लोग को दे दिया माइनस थ्री और two, and D, and D point भी दिया हुआ है। डी पॉइंट क्या दिया है, तो डी पॉइंट दे दिया जीरो और माइनस वन, और बोला कि आप प्रूफ करके दिखाइए कि ये एक स्क्वायर है। तो स्टूडेंट आप सबसे पहले स्क्वायर एक बना लीजिए, ठीक है। ये आपका एक स्क्वायर हो गया। स्क्वायर का क्या होता है, तो चारों साइड्स आपस में इक्वल होता है, ये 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 सब सेम होता है, और इसका जो दो को डायगोनल्स ये वाला और ये बनेगा ये भी सेम होता है students, A B C D, ये A B B C C D और ए डी सेम। उसके बाद ये जो आपका डायगोनल्स है ए सी और बी डी वो भी सेम होता है। तो स्टूडेंट्स ये दोनों चीज़ हमको प्रूफ करना है। पूरा चीज़ जितना भी इसका जो प्रॉपर्टीज हम लोग देखें वो प्रॉपर्टीज आप लगाइए। आपको प्रॉपर्टीज याद रखना है कि चारों साइड्स स्क्वायर का क्या होता है, सेम होता है, और स्क्वायर में जो दो दो, दो डायगोनल्स बनता है जिसको विकर्ण बोलते हैं वो भी सेम होता है। तो चलिए हम लोग इसको प्रूफ कर लेते हैं। तो ए ए बी हम लोग सबसे पहले फाइंड करते हैं स्टूडेंट्स। ये ए बी, ए बी आप यहाँ से फाइंड कीजिए, यहाँ पे लिखिए A B equal to root under x two minus x one यानी कि जीरो माइनस थ्री का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one तो फाइव माइनस टू का स्क्वायर। अब देखिए स्टूडेंट्स जीरो माइनस थ्री तो माइनस थ्री का स्क्वायर कीजिएगा तो नाइन हो जाएगा, फिर प्लस फाइव माइनस टू तो थ्री का स्क्वायर कर दीजिएगा नाइन हो जाएगा, मिल करके रूट एटीन हो गया, हुआ ना, ये रूट एटीन लिख दिए। अब स्टूडेंट्स आप यहाँ पे बी सी निकालिए, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे बी सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, root under x two minus x one तो माइनस थ्री माइनस जीरो का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू माइनस फाइव का स्क्वायर। अब आप जोड़िए सबको तो यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन, फिर प्लस टू माइनस फाइव तो माइनस थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन ही होगा ना, ये भी आपका रूट एटीन आ गया।
अब स्टूडेंट्स हम लोग यहाँ से सी डी फाइंड कर लेते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे सी डी इक्वल टू, आप सी डी फाइंड कीजिए, ये आपका सी है, ये डी है, root under x two minus x one तो जीरो और माइनस माइनस मिलकर के प्लस हो जाएगा ना, तो जीरो प्लस थ्री, फिर plus y two minus y one तो माइनस वन और माइनस टू का स्क्वायर हो गया। अब जोड़ देते हैं स्टूडेंट और स्क्वायर कर देते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन, फिर plus minus one minus two minus three का स्क्वायर नाइन मिलकर के रूट एटीन हो जाएगा। आप देख रहे हैं स्टूडेंट्स ए बी निकल गया, बी सी निकल गया, सी डी निकल गया। अब ए डी भी फाइंड कर लेते हैं, ए और डी, तो यहाँ पे लिखेंगे and A D equal to, तो ए डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, root under x two minus x one plus y two minus y one, तो A D x two minus x one यानी कि जीरो माइनस थ्री का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one तो माइनस वन और माइनस टू का स्क्वायर, तो दोनों मिलकर के यहाँ पे रूट एटीन होगा स्टूडेंट्स। आप जोड़ घटाव करके देख लीजिए, ये हो गया। अब आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि हम लोग के पास ए बी निकल गया, बी सी निकल गया, सी डी निकल गया, ए डी निकल गया और सब आपस में इक्वल है, रूट एटीन के बराबर है। अब चलिए हम लोग दोनों डायगोनल्स भी निकाल लेते हैं। यहाँ पे लिखेंगे ए सी, नाउ ए सी, तो ए सी बराबर क्या हो जाएगा, ए सी बराबर वही फॉर्मूला डिस्टेंस का, x two minus x one तो माइनस थ्री और यहाँ भी माइनस थ्री का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one तो जीरो हो जाएगा स्टूडेंट। सोच के देखिए टू माइनस टू, चलिए एक बार लिख ही देते हैं, टू माइनस टू का स्क्वायर होगा ना, टू माइनस टू का स्क्वायर। अब देखिए यहाँ से आपके पास ए सी इक्वल टू क्या हो जाता है, तो माइनस सिक्स का स्क्वायर क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स का रूट निकाल दीजिएगा, इसका वर्गमूल निकालिएगा थर्टी सिक्स का, तो क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, यानी कि आपके पास ए सी आ गया। अब हम लोग यहाँ से बी डी फाइंड कर लेते हैं, लिखेंगे बी डी इक्वल टू, तो बी डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, फिर वही फॉर्मूला डिस्टेंस का, तो लगाइए ना x two minus x one, तो मिल करके क्या हो जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर, माइनस वन और माइनस जीरो कीजिएगा स्टूडेंट, तो यही होगा। फिर ये हो गया x two minus x one, अच्छा ये तो कैसे हो गया x two minus x one, ये ना है एक्स टू आपका, सॉरी यहाँ पे देखिए एक्स टू क्या है, जीरो है, यहाँ भी जीरो है स्टूडेंट, तो जीरो का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one, तो अब वाई टू माइनस वन है, फिर माइनस फाइव का स्क्वायर मिलकर के यहाँ क्या आ जाएगा माइनस सिक्स, तो बी डी इक्वल टू आप देख सकते हैं माइनस सिक्स का स्क्वायर कीजिएगा तो थर्टी सिक्स होगा, यानी कि बी डी इक्वल टू आपके पास क्या हो गया, सिक्स हो गया। तो अब आप देखिए स्टूडेंट्स ए सी भी सिक्स, बी डी भी सिक्स, और यहाँ से भी जो आपका चारों साइड्स था वो सब सेम हो गया। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे चूंकि चूँकि A B equal to B C equal to C D equal to A D, ये कितना के बराबर था आपका, तो रूट एटीन के बराबर आ गया था, आया था ना। तो यहाँ पे एक बार लिख देते हैं रूट एटीन एंड ये जो आपका दोनों डायगोनल्स है वो भी सेम हो गया, ए सी और बी डी दोनों डायगोनल सेम हो गया, तो लिखेंगे and A C equal to B D, इसलिए A B C D is a square, ये क्या है कि स्क्वायर है। बस ये आपका प्रूफ हो गया। बस स्टूडेंट्स आपको सिर्फ प्रॉपर्टीज थोड़ा याद रखना है, क्या था प्रॉपर्टीज स्क्वायर का, एक बार हम फिर से रिपीट कर देते हैं। स्क्वायर का स्टूडेंट्स प्रॉपर्टीज है कि उसका चारों साइड्स आपस में इक्वल होगा और उसका जो दो डायगोनल्स होगा वो दोनों डायगोनल्स एक दूसरे का सेम होगा। बस आप इसी को प्रूफ कीजिए ना, ए बी निकालिए, बी सी निकालिए, सी डी निकालिए, वही एक फॉर्मूला डिस्टेंस का, बाकी बात आपका सारा चीज़ प्रूफ हो जाएगा। यही तो था स्क्वायर। अब इसी में और भी आगे क्वेश्चन हम हिंट करेंगे स्टूडेंट्स। इसी का आप क्वेश्चन नंबर एक समझिए हमसे, ये तो आपका नाइन तो बता ही दिए, क्वेश्चन नंबर टेन तो सेम है स्टूडेंट, नाइन के जैसा ये बनाइएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन भी आपसे बनेगा, बनाइए। ट्वेल्व हो गया है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप हमसे समझ लीजिए। देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर थर्टीन में बोला कि आप पैरेललोग्राम प्रूफ करके दिखाइए, तो पैरेललोग्राम का एक बार हम फिगर आपको बना के दिखाते हैं। ये हो गया स्टूडेंट्स पैरेललोग्राम का एक बार फिगर बना देते हैं। ये पैरेललोग्राम हो गया, ठीक है। ये हो गया ए बी सी और डी। इसमें क्या होता है स्टूडेंट, तो ये इसके बराबर होता है और ये इसके बराबर होता है, मतलब आमने सामने की भुजा बराबर होती है, आमने सामने की साइड्स को इक्वल होता है पैरेललोग्राम में। मैं गिवन that करके, गिवन that, चलिए लिख लेते हैं स्टूडेंट्स। आपका ए पॉइंट जो दिया हुआ है, ए पॉइंट हम लोग को क्या दे दिया है, तो वन और माइनस टू दिया हुआ है, यहाँ पे लिखेंगे वन माइनस टू। जो बी पॉइंट दिया हुआ है स्टूडेंट्स, वो बी पॉइंट क्या है, तो बी पॉइंट भी हम लोग को दे दिया है थ्री और सिक्स, थ्री और सिक्स। सी पॉइंट भी दे दिया हुआ है स्टूडेंट, सी पॉइंट है हम लोग का फाइव और टेन, फाइव और टेन। एंड ये जो डी पॉइंट है, <clears throat> डी पॉइंट भी हम लोग को दे दिया थ्री और टू। चलिए ये चीज़ तो लिख लिए। अब हम लोग सबसे पहले एक बार ए बी फाइंड कर लेते हैं स्टूडेंट्स। ये ए बी, ए बी कैसे फाइंड करेंगे, तो ए बी बराबर फॉर्मूला आ जाएगा root under x two minus x one का स्क्वायर, यानी कि थ्री माइनस वन का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one का स्क्वायर, तो सिक्स प्लस टू का स्क्वायर हो जाएगा, होगा ना। अब यहाँ पे देखिए थ्री माइनस वन कीजिएगा तो टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, फिर प्लस सिक्स प्लस टू एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर हो जाएगा, मिल करके ये आपका रूट सिक्सटी एट हो गया। तो हम लोग के पास ए बी आ गया। अब स्टूडेंट्स हम लोग बी सी यहाँ से फाइंड कर लेते हैं। बी सी इक्वल टू लगाइए बी सी में डिस्टेंस फॉर्मूला, तो x two minus x one, five minus three का होल स्क्वायर होगा ना, फाइव माइनस थ्री का होल स्क्वायर, फिर plus y two minus y one, तो टेन माइनस सिक्स का होल स्क्वायर। अब आप सबको जोड़ दीजिए तो फाइव माइनस थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर, फिर प्लस टेन माइनस सिक्स का स्क्वायर क्या हो जाएगा? सिक्सटीन, और दोनों मिलकर के क्या हो जाएगा स्टूडेंट? तो रूट ट्वेंटी। ये आ गया हम लोग के पास, ए भी आ गया, बी सी आ गया। अब आप सी डी फाइंड कीजिए, सी डी तो देखिए x two minus x one, x two minus x one यानी कि थ्री माइनस फाइव का स्क्वायर, फिर plus y two minus y one तो टू माइनस एट का स्क्वायर, तो दोनों मिलकर के यहाँ पे क्या हो जाएगा स्टूडेंट? तो माइनस टू का स्क्वायर फोर, फिर प्लस, और यहाँ पे आपका क्या हो गया ये, तो टू में एट को माइनस कीजिएगा सिक्स का स्क्वायर, तो सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स, और दोनों मिलकर के आपके पास क्या आ गया? तो रूट फोर्टी हो गया। अच्छा एक बार फिर से यहाँ पे देखिए तो आप जो सी डी हम लोग फाइंड कर रहे हैं तो x two minus x one three minus five का स्क्वायर है, फिर plus y two minus y one यही ना है, तो वाई टू क्या है? टू है, और यहाँ पे माइनस टेन ना है, देखिए टू माइनस टेन होगा स्टूडेंट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका माइनस एट, और माइनस एट का स्क्वायर क्या हो जाएगा? तो सिक्सटी फोर होगा, सिक्सटी फोर, और सिक्सटी फोर प्लस फोर करेंगे तो क्या हो जाएगा? सिक्सटी एट हो जाएगा। तो ये हम लोग के पास आ गया सी डी। अब स्टूडेंट्स हम लोग फाइंड कर लेते हैं ए डी, तो ए डी बराबर देखिए क्या होगा, ए डी इक्वल टू वही distance formula x two minus x one का, तो थ्री माइनस वन का स्क्वायर कीजिएगा तो फोर हो जाएगा, ठीक। अब इतना थोड़ा तो आप लोग कर सकते हैं, बहुत बार ये फॉर्मूला यूज किए। फिर plus y two minus y one, तो y two minus y one करेंगे तो ये भी आपका क्या हो जाएगा? फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, मिलकर के रूट ट्वेंटी हो जाएगा। अब स्टूडेंट इतना तो हम लोग निकाल चुके हैं, अब ये दोनों इसका जो डायगोनल्स है वो भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे and A C equal to, तो ए सी बराबर क्या हो जाएगा? Root under x two minus x one का होल स्क्वायर। तो देखिए ए सी ये और ये, तो x two five minus one का स्क्वायर कीजिएगा तो फाइव माइनस वन फोर, और फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा? सिक्सटीन, फिर plus y two minus y one यानी कि टेन प्लस टू मिलकर के क्या हो जाएगा? ट्वेल्व, इसका हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर मिलकर के रूट अंडर वन हंड्रेड सिक्सटी। तो ये चीज़ लिख लिए। अब स्टूडेंट्स हम लोग ये बी डी भी फाइंड कर लेते हैं, बी डी इक्वल टू, तो बी डी बराबर भी वही डिस्टेंस फॉर्मूला लगाइए अब यहाँ से बी और डी में, तो x two minus x one यानी कि टू माइनस, अच्छा थ्री माइनस थ्री का स्क्वायर कर देंगे तो ये तो जीरो हो गया, और यहाँ पे आपका फोर। अच्छा ए सी जो हम लोग निकाले बार फिर से देख लीजिए, ए सी ए सी तो ये क्या हो जाएगा आपका x two minus x one five minus one का स्क्वायर फोर हो जाएगा, और y two minus y one ये वन हंड्रेड सिक्सटी हो गया। और यहाँ से आपका डी भी हम लोग निकाल लेते हैं बी डी, तो बी डी बराबर हम लोग के पास क्या हो जाएगा स्टूडेंट, तो बी डी हम लोग देखेंगे तो x two minus x one ये तो आपका जीरो हो गया, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है, फिर plus y two minus y one तो मिल करके क्या हो जाएगा माइनस फोर, और माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन, और ये मिल करके फोर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि यहाँ पे हम लोग के ए सी और बी डी दोनों सेम नहीं आया, तो हम लोग चलिए यहाँ पे लिखेंगे चूँकि A B equal to C D. देखिए ये जो ए बी है और यहाँ पे जो आपका ये सी डी आया दोनों इक्वल है, and B C equal to A D, B C B C equal to किसके, तो ए डी के। तो यही चीज़ तो हमको प्रूफ करना था, ये और ये दोनों क्या होता है आपका सेम होता है, ये और ये दोनों सेम होता है, इसका जो डायगोनल्स होता है स्टूडेंट्स वो सेम नहीं होता है। तो यहाँ लिखिए and A C equal to not of B D. तो यही तो आपको प्रूफ करना था, और हम लोग का पैरेललोग्राम का यही ना है। पैरेललोग्राम का क्या था, आप एक बार थ्योरी पार्ट इसका सही से समझिए। पैरेललोग्राम का पैरेललोग्राम स्टूडेंट्स वो होता है जिसका आमने सामने वाला भुजा सेम हो, यानी कि ये इसके बराबर, ये इसके बराबर। और फिर पैरेललोग्राम में एक बात और आपको ध्यान देना है कि ये जो इसका डायगोनल्स है ये दोनों एक दूसरे का सेम नहीं होगा, तब वो पैरेललोग्राम होगा। पैरेललोग्राम क्या है स्टूडेंट्स, एक बार फिर से समझ लीजिए प्रॉपर्टीज इसका सही से माइंड में अच्छे से बैठा के रखना है, ताकि एग्जाम हॉल में जब आए तो आप कंफ्यूजन नहीं होइएगा। पैरेललोग्राम में ये सिस्टम है, ये इसका जो आमने सामने का भुजा होगा, यानी कि जिसको आप विपरीत डायरेक्शन में भी बोल सकते हैं, मतलब उल्टा डायरेक्शन, मतलब उल्टा, इसका उल्टा कौन है, ये है ऊपर, ये नीचे, ये क्या हो गया आपका दायां, ये आपका बायां, मतलब R H S L H S, ऊपर को क्या बोलते हैं अप डाउन, एक दूसरे का सेम होगा। तो स्टूडेंट्स ये ए बी सी डी के बराबर, बी सी ए डी के बराबर, और ये जो ए सी है और बी डी है वो दोनों बराबर नहीं होगा, यानी कि दोनों डायगोनल्स, दोनों विकर्ण बराबर नहीं होगा, तब ये ए बी सी डी आपका क्या हो गया, एक पैरेललोग्राम हो गया। लिखेंगे इसलिए A B C D is parallelogram, parallelogram proof हो गया ये, और यही चीज़ तो आपको प्रूफ करना था। तो चलिए स्टूडेंट्स आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे एक क्वेश्चन अभी बताते हैं। इसी का क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बोल दिया स्टूडेंट्स, आपको चार पॉइंट दे दिया ना, और बोला आप रोम्बस प्रूफ करके दिखाइए। तो स्टूडेंट्स ये रोम्बस में क्या होता है आप समझिए। अभी आपको हम स्क्वायर में बताए थे कि चारों साइड्स उसका इक्वल होता है, है ना, चारों साइड्स इक्वल होता है और उसमें आपका डायगोनल्स भी सेम होता है। फिर पैरेललोग्राम पे आए, पैरेललोग्राम में देखें आमने सामने वाला भुजा सेम होता है और उसका डायगोनल सेम नहीं होता है। फिर हम लोग अब रोम्बस में देखेंगे स्टूडेंट्स, रोम्बस में क्या बात है जानते हैं, आपका चारों साइड्स सेम होगा, समझे, लेकिन इसका डायगोनल सेम नहीं होगा। इसमें बहुत कोई कंफ्यूज जाता है, आपने ये तीनों को सही से सुनिएगा। रोम्बस में चारों साइड्स तो आपका सेम हो जाएगा, लेकिन आपका जो ये होगा ना डायगोनल्स वो सेम नहीं होगा। और ये जो है अभी आपका स्क्वायर, उसमें चारों साइड्स के साथ साथ आपका दोनों डायगोनल्स भी सेम होगा। और अभी जो पैरेललोग्राम देखे थे उसमें आपका आमने सामने वाला साइड सेम होगा और डायगोनल्स भी सेम नहीं होगा। तो ये बात पे आपको ध्यान रखना, समझे। चलिए अब आपसे ये क्वेश्चन नंबर ना फोर्टीन बन जाना चाहिए स्टूडेंट्स, लेकिन चलिए फिर भी हम थोड़ा सा आपको बता ही देते हैं ये क्वेश्चन।
कि स्टूडेंट्स आपका हो गया रोम्बस, समझे ना स्टूडेंट्स। रोम्बस का प्रॉपर्टीज हम आपको बताते हैं, चार पॉइंट दिया हुआ, आप वहाँ से ये क्वेश्चन बना के और मेरा व्हाट्सएप पे भेज दीजिएगा स्टूडेंट। ये क्वेश्चन आपका होमवर्क रहेगा। आगे बहुत सारा आपका होमवर्क है स्टूडेंट्स, लेकिन रोम्बस भी आपको बन जाएगा क्योंकि सब में एक ही काम करना, बस आपको प्रॉपर्टीज याद रखना है। तो एक बार हम फिर से प्रॉपर्टीज आपको यूज कर देते हैं। ये A B, B C, C D, A D सब सेम आएगा, लेकिन आप ए सी और बी डी निकालिएगा ये सेम नहीं होगा। बस इसी को आपको प्रूफ कर देना, बस हो गया, यही तो है रोम्बस। तो स्टूडेंट्स बस आज का क्लास इतना ही रखते हैं। आज का क्लास हम लोग देखे students collinear, square, isosceles triangle, उसके बाद फिर क्या देखे थे right angle triangle, parallelogram, rhombus, ये सारे चीज़ पे डिस्कस हुआ है। तो एक बार हम आपको ओवरऑल फिर से समझा देते हैं स्टूडेंट्स कि ये सब है क्या, समझे। देखिए स्टूडेंट सबसे पहले हम लोग कोलिनियर पढ़े थे। कोलिनियर मीन्स होता है स्टूडेंट संरेख। जब संरेख मीन्स क्या हुआ, तीन पॉइंट एक ही लाइन में हो तो वो आपका संरेख होगा। तो स्टूडेंट्स आपको इसमें बोला कि आप कोलिनियर हमको प्रूफ करके दिखाइए, तो जब दो पॉइंट का जोड़ तीसरा पॉइंट के बराबर हो जाए तो वो आपका क्या होगा, कोलिनियर होगा। ये कोलिनियर का कंसेप्ट हो गया। उसी में स्क्वायर हम लोग समझे स्टूडेंट्स, स्क्वायर में क्या होता है तो चारों साइड्स आपस में इक्वल होगा और उसका जो दो डायगोनल्स होगा स्टूडेंट्स वो भी सेम होगा। फिर आए स्टूडेंट्स हम लोग पैरेललोग्राम पे, तो पैरेललोग्राम में क्या होता था, दोनों डायगोनल्स आपका सेम नहीं होता था, लेकिन आमने सामने वाला भुजा आपका सेम होता था। ये था आपका पैरेललोग्राम। फिर हम लोग देखे स्टूडेंट्स आपका रोम्बस। रोम्बस में क्या था, तो चारों साइड्स तो आपका इक्वल होगा ही, समझे, लेकिन आपका ये जो दोनों डायगोनल्स है वो सेम नहीं होगा। फिर स्टूडेंट्स आप समझिए आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, तो आइसोसेलेस ट्रायंगल एक ऐसा ट्रायंगल है जिसमें दो साइड्स इक्वल हो, वो आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा। अब स्टूडेंट्स राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, जिसमें एक कोण आपका 90 डिग्री का हो और आपका कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर हो, तो ये आपका क्या बताता है, राइट एंगल ट्रायंगल बताता है। एक होता है स्टूडेंट्स इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसको हिंदी में हम लोग समबाहु त्रिभुज बोलते हैं। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होगा, जिसका हर एक भुजा आपस में सेम हो उसी को समबाहु बोलेंगे। समबाहु यानी कि जिसका सब भुजा आपस में क्या हो, सम हो, बराबर हो, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो स्टूडेंट ये था आज का लेक्चर। स्टूडेंट्स यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को हर एक क्लास इलेवेंथ वाले स्टूडेंट्स के पास आप शेयर कर दीजिए, ताकि उसको दिक्कत नहीं हो ये सब चीज़ पे। और बाकी बात एट नाइन में भी ये सब यूज है, तो आप वहाँ भी शेयर कर सकते हैं। यदि आपका कोई भाई बहन हो तो वो भी समझ जाएगा कि क्या है पैरेललोग्राम, क्या है रोम्बस, क्योंकि ये सब ना थोड़ा थोड़ा चीज़ के लिए बहुत किसी को समझ में नहीं आता है। तो आपको यदि वीडियो अच्छा लगा तो सबसे पहले तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हर जगह शेयर कर दीजिएगा स्टूडेंट्स। और जहाँ कहीं भी आपको दिक्कत हुआ, एक्सरसाइज में भी जहाँ कहीं भी प्रॉब्लम हुआ होगा, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे जो भी डाउट होगा वो पूछ सकते हैं। बाकी बात स्टूडेंट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप का नंबर मिल जाएगा, वहाँ से आप हमको कॉल भी करके पूछ सकते हैं। बाकी बात व्हाट्सएप में भी आप मैसेज कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही रखते हैं और आज के लिए thank you, bye bye, best of luck.